हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम बात करेंगे UGC NET की, उसका एग्ज़ाम कब होगा। बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि बहुत से बच्चों ने जिन्होंने एग्ज़ाम अभी जून 2023 का दिया है, तो अगर जो पास हो गए हैं वो तो अच्छी बात है, या जो कम नंबरों से पास हुए हैं वो भी आगे का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, और जो नहीं पास हुए, थोड़े बहुत नंबरों से रह गए, वो आगे का एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो परीक्षा कब होगी, कब फॉर्म भरा जाएगा, इस सब की जानकारी दूंगी। एनटीए ने अपना CALENDAR जारी किया है, इसके बारे में पूरी आपको जानकारी दूंगी। वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ये देखिए प्रेस रिलीज़ इन्होंने किया है पूरा, और एकेडमिक CALENDAR इनका 2024-25 का इन्होंने रिलीज़ किया है, जो कि 14 सितंबर को आया था। इनकी वेबसाइट पर है, आप जाके देख सकते हैं। पूरा CALENDAR दिया है। मेन मेन जो उनके बड़े बड़े एग्ज़ाम हैं वो कब होंगे, इसका पूरा अपडेशन दे रखा है। यहाँ पर मैं बात करूँगी आपसे दिसंबर 2023 का जो नेट का एग्ज़ाम होगा वो कब होगा, कब से इसके फॉर्म भरे जाएंगे। इसके साथ साथ मैं आपको इसमें जून 2024 के एग्ज़ाम के बारे में भी बताऊंगी, क्योंकि बहुत से बच्चे जो हैं अगर तैयारी उन्हें लगता है कि कम टाइम में नहीं कर पाएंगे तो आगे का सोचेंगे कि कब इसका एग्ज़ाम होगा। पूरी तैयारी अगर आप पहले से प्री प्लान करके चलेंगे तो आपकी जो एग्ज़ाम है वो बहुत अच्छे से होगा और फर्स्ट अटैम्प्ट में ही आप इसको क्वालिफाई कर लेंगे। अगर आप जेआरएफ के अंतर्गत आते हैं तो आपको जेआरएफ भी मिल जाएगा। बस आप बिल्कुल अटेंटिव रहिए और फोकस्ड रहिए। तो यहाँ पर 24-25 का ये CALENDAR है, इसमें लिखा ही है जो इनके मेजर एग्ज़ाम हैं उनकी पूरी डेट दे रखी है। इसमें सारे एग्ज़ाम दिए हैं। और ये देखिए यहाँ पर दिया है UGC NET का एग्ज़ाम, जो कि 2024 वाले की बात कर रहे हैं, आने वाले साल में उसका जो जून का एग्ज़ाम है उसका CALENDAR इन्होंने जारी किया है। तो उसका जो एग्ज़ाम होगा वो इनका 10 जून से 21 जून के बीच में होगा। सीबीटी होगा, सभी को पता है। और सेशन फर्स्ट करके लिखा है कि पहला सेशन है, क्योंकि दो सेशन होते हैं, एक जून का होता है सेशन और एक होता है दिसंबर का सेशन। तो जून वाले सेशन का सेशन फर्स्ट का बता रहे हैं, सेकंड का नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए, इसके साथ साथ इन्होंने CUET PG जो होता है, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम बच्चे देते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए, इसका 11 मार्च से 28 मार्च के बीच होगा 2024 में। और यूजी वाला जो अंडर ग्रेजुएट वाला होता है सीयूईटी, वो उसका एग्ज़ाम जो होगा 15 मई से 31 मई के बीच में। इसके अलावा नीट का एग्ज़ाम जो होगा ये पेपर पेन बेस्ड होगा, जबकि ये सब सीबीटी बेस्ड आपको दिख रहे हैं। तो ये जो होगा 5 मई 2024 को होगा। और इसके साथ साथ जी का जो दोनों एग्ज़ाम है ये भी जो ये एक होगा जनवरी, 24 जनवरी, 1 फरवरी और 1 अप्रैल से 15 अप्रैल तक। 2024 का इन्होंने अपना पूरा CALENDAR यहाँ पर जारी कर दिया है। और इन्होंने कहा है कि पूरा जो CALENDAR है ये 2024 के हिसाब से है, पूरा लिखा हुआ है। और कोई क्लियरिफिकेशन चाहिए एग्जामिनेशन डेट को लेकर या किसी इंस्ट्रक्शन को लेकर, तो आप जो है उनकी वेबसाइट पर, ये जो वेबसाइट है इस पर विजिट कर सकते हैं, पूरा लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको ये पता चल गया कि जून 2024 का एग्ज़ाम कब होने वाला है, इन्होंने अपना इसमें अपडेट कर दिया है, है ना। तो एक बार फिर से दिखा देती हूँ, 10 जून से 21 जून के बीच होगा। अब इतने लंबे टाइम तक क्यों होता है आपको सभी को पता होगा, क्योंकि जो नेट का एग्ज़ाम होता है, एनटीए कराता है, वो तिरासी सब्जेक्ट पर होता है, ठीक है। और सीबीटी होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, सीबीटी का मतलब क्या है, जहाँ पर कंप्यूटर है वहीं पे परीक्षा होगी, तो इसलिए ये एग्ज़ाम जो है काफ़ी लंबे दिन खिंच जाता है। जिन बच्चों को पता है वो तो जानते ही होंगे, जिन्हें नहीं पता है वो उन्हें बता रही हूँ। इसके साथ साथ ये भी होता है कि आपका जिस सब्जेक्ट में ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म भरा होता है तो उसका एक से ज़्यादा शिफ्ट, मान लीजिए कुछ बच्चों का इस शिफ्ट में हुआ, कुछ का दूसरी शिफ्ट में, कुछ का तीसरी में, कुछ का चौथी शिफ्ट में, ऐसे ये सारे बच्चों का एग्ज़ाम होता है। लेकिन जब ऐसे एक से ज़्यादा शिफ्ट में किसी एक ही सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होता है तो हमेशा वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन होता है। नॉर्मलाइजेशन जो होता है उससे संबंधित भी एक वीडियो चैनल पर आप जाके देख सकते हैं, तभी आपका वहाँ पे रिज़ल्ट आता है। फ़िलहाल एक ही शिफ्ट में अगर आप हो जाते हैं तो आपका नॉर्मलाइजेशन नहीं होता, नॉर्मल परसेंटेज में आपका रिज़ल्ट आता है, कितने परसेंटेज में आप जो है पास हुए हैं। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं दिसंबर 2023 का एग्ज़ाम कब होगा। बच्चे ये पूछ रहे हैं इसको देखने के बाद। ट्विटर पे भी आप देखिएगा, जो यूजीसी के चेयरमैन हैं उनकी उनके ट्विटर पे भी ये इन्होंने उन, इसको डाल रखा है और और भी जगह ये है। तो ये पूरी ऑथेंटिक न्यूज़ और लेटर से भी आप समझ रहे होंगे। तो बच्चे पूछ रहे हैं दिसंबर 2023 का एग्ज़ाम कब होगा, तो दिसंबर 2023 के जो फॉर्म हैं वो आपको अक्टूबर में देखने को मिल जाएंगे। अक्टूबर में आपको फॉर्म फिल करने के लिए आपको फॉर्म अवेलेबल हो जाएंगे दिसंबर 2023 के लिए। और दिसंबर के मिड में, दिसंबर के मिड में आपका जो है एग्ज़ाम ये जो है हो जाएगा डेफिनेटली दिसंबर 2023 वाला। तो इसके लिए भी जो बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं वो करते रहिए, डेट आपकी डेफिनेटली आ जाएगी और पूरा शेड्यूल आ जाएगा एग्ज़ाम का, जो भी आपका एग्ज़ाम होने को होगा। ये बात खुद ही एम जगदीश कुमार आप जानते होंगे, यूजीसी के चेयरमैन हैं। आप ट्विटर पे उन्हें जाके देख लीजिए, फॉलो कर लीजिए, वो अपडेट करते रहते हैं और और भी काफ़ी नॉलेज देते रहते हैं। आप उनको अगर फॉलो करेंगे तो काफ़ी कुछ नॉलेज मिलती रहती है। अगर आप कोई उनसे क्वेश्चन भी पूछते हैं तो उसका वो अपने आंसर भी देते हैं। तो यहाँ पर आप वहाँ जाके पूछ सकते हैं कि दिसंबर की डेट क्या होगी। फ़िलहाल मेरी जैसी नॉलेज है उसके हिसाब से आपको अक्टूबर में जो है आ जाएगा नोटिफिकेशन, और नोटिफिकेशन आने के बाद आपको एक महीने का टाइम मिलता है नोटिफिकेशन का फॉर्म भरने का। तो आप नवंबर मिड तक तो फॉर्म ही भर पाएंगे। जब नवंबर मिड तक फॉर्म भर पाएंगे तो आपकी जो एग्ज़ाम की डेट होगी वो दिसंबर होगी। दिसंबर मिड या दिसंबर लास्ट तक आपके जो एग्ज़ाम है, क्योंकि एग्ज़ाम कराने में भी दस से ग्यारह दिन लगते हैं सीबीटी एग्ज़ाम में। ये तो सभी को पता है बच्चों को, जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है और जिन्हें नहीं दिया उन्हें भी मैंने बता दिया। कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम का मतलब कंप्यूटर पे एग्ज़ाम होते हैं और हर जगह ये आपको, वैसे तो जब पेपर पेन वाला एग्ज़ाम होता है ना तो उसमें क्या होता है, आपको हर कॉलेज में सेंटर पड़ जाता है, हर स्कूल में सेंटर पड़ जाएगा, वहाँ क्या मेज़ कुर्सी चाहिए बस बच्चों के लिए। तो जबकि सीबीटी होता है तो सीबीटी में तो आपको सभी को पता है जहाँ कंप्यूटर अवेलेबल होंगे, फैसिलिटी होगी, उसी कॉलेज में सेंटर पड़ता है। तो एक डिस्ट्रिक्ट में मुश्किल से एक या दो जगह ऐसा मिलता है कि जहाँ पर इतने सारे बच्चों को बैठने के लिए कंप्यूटर मिल जाए, और इंजीनियरिंग कॉलेज वगैरह में ही ये पॉसिबल हो पाता है।
तो इसीलिए ये जो एग्ज़ाम होता है लंबे दिनों तक खिंचता है, दस से ग्यारह दिन ऑब्वियसली खिंचेगा। आप सभी को पता है तिरासी सब्जेक्ट पे पिछले दो टाइम से, दो बार से, अभी जो इन्होंने एग्ज़ाम कराया अपना जून वाला और इससे पहले वाला जो एग्ज़ाम कराया था, पूरे तिरासी सब्जेक्ट पे इन्होंने नेट का, UGC NET का एग्ज़ाम कराया था और बहुत अच्छे से कराया था। जबकि ये जून, और आपको बता दूं ये जो इन्होंने जून वाला कराया ये तो इतना अच्छे से कराया, इसका रिज़ल्ट भी जो है बहुत जल्दी आ गया और आपको इसकी सर्टिफिकेट भी मिलने लगे हैं। तो इसका पूरा यहाँ पर ये अपडेट दे रखा है मैंने। इस, इसको मैं अपने जो इसी वीडियो के अंत में इस पेज को, ये जो यही वाला जो पूरा पेज है प्रेस रिलीज, इसको मैं एक बार फिर से स्क्रॉल डाउन करके दिखा दूंगी ऐसे, तो आप इसको आसानी से वहाँ पढ़ सकते हैं और अच्छे से इसको पढ़ के समझ के, और नहीं तो एन टी ए की वेबसाइट पे जाइए, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लीजिए, उन्होंने इसे अपलोड कर रखा है अपनी साइट पर। तो ये मुझे आपको जानकारी देनी थी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपनी you net की तैयारी करते रहिए, क्योंकि आपको पता है ये अभी आप समझ गए कि साल में दो बार ये होता है, एक बार और दो बार, दो शिफ्ट इसमें लिखी हैं। तो अगर आपका एक बार में नहीं हो पाएगा तो दूसरी बार में हो जाएगा, लेकिन अगर आप पूरा लक्ष्य निर्धारित करके चलेंगे तो नेट का एग्ज़ाम कोई इतना टफ नहीं है, बस कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया है, आप एक ही पहली बार में ही इसे पास कर सकते हैं। जे आर एफ अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा मेहनत करनी होगी, उसके लिए तीस साल उम्र है और कैटेगरी वालों को फ़ायदा होता है, वो पूरी एक वीडियो चैनल पर है, आप जाके देख सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की सारी अपडेट मैं चैनल पर देती रहती हूँ। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।